Hey guys, what's up, this is Mrityunjay Pandya और गाइस आज अगेन मैं आप लोगों का वेलकम कर रहा हूं एक और ऑनेस्ट टॉक के एपिसोड में, जिसमें मैं आप लोगों के साथ कुछ ऑनेस्ट टॉकिंग करने वाला हूं। और आज की ये जो बात है, ये आप मान के चलो कहीं ना कहीं अगेन आप लोगों की लाइफ में एक वैल्यू ऐड करने वाला है। और पूरी बात ध्यान से सुनना तो शायद आपको मज़ा आएगा और आप उसे अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करना। देखिए क्या होता है, आ, मैं आपको बताता हूँ। जब मैं छोटा था, मैं अगर कहीं पर भी जाता था, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं किसी डॉक्टर के क्लिनिक पर जा रहा हूँ, ठीक है, इमेजिन करना चीज़ को, आ, मैं किसी डॉक्टर के क्लिनिक पर जाता हूँ, मैं मेरे डैड या मॉम के साथ किसी ऑफिस में जाता हूँ, मैं किसी स्कूल के नए रिसेप्शन पर जाता हूँ, मैं किसी फंक्शन पर जाता हूँ, मैं किसी मैरिज फंक्शन में जाता हूँ, मैं किसी रिसेप्शन पर जाता हूँ, मैं एयरपोर्ट पर बैठा हूँ, मैं किसी भी एक जगह पर बैठा हूँ और अगर मेरे हाथ में स्मार्टफोन नहीं है तब मैं क्या करूँगा? आप अपने आप को मेरी प्लेस पर रखकर देखो। अगर आपके हाथ में स्मार्टफोन नहीं है और अगर आप फॉर एग्जाम्पल आप एयरपोर्ट पर बैठे हैं, आप बस स्टैंड पर बैठे हैं, आप एक क्लिनिक पर बैठे हैं, आप बैंक में बैठे हैं, तो आप उस समय क्या करेंगे? सबसे पहला सवाल आएगा, सर हम बोर होंगे, हम बोर हो जाएंगे। लेकिन क्या इमेजिन करो, जब आप लोग बहुत छोटे थे, आई थिंक तीन साल चार साल के थे और शायद तब ज़्यादा स्मार्टफोन यूज़ नहीं कर सकते थे, तब आपको याद भी नहीं होगा, लेकिन आप एक बहुत इंटरेस्टिंग काम करते थे और वो इंटरेस्टिंग काम था ऑब्जर्वेशन। समझ पा रहे हो बात को? एक छोटा बच्चा जब बहुत ज़्यादा छोटा होता है तो अगर आप एक छोटे बच्चे को देखोगे तो वो क्या करता है, चारों ओर अपने चीज़ों को ना ऑब्जर्व करता है। आप जब उसको खिलाते हो कि ले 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 ले, तो वो आपको घूर घूर के देखेगा, आपको ऑब्जर्व करेगा, फिर अपना हाथ उठाकर आपके फेस को टच करने की कोशिश करेगा, मतलब वो आपको ऑब्जर्व कर रहा है। आप जब उसको बाहर वॉक पर लेकर जाओगे तो वो चारों ओर चीज़ों को देखेगा कि मेरे आसपास चीज़ें क्या हैं। तो जब बच्चा धीरे धीरे बड़ा होता है, वो चारों ओर अपने चीज़ों को ऑब्जर्व करता है। अब आप बोलोगे सर ऑब्जर्व करने से हमारा क्या फ़ायदा है?
बेटा ऑब्जर्वेशन ही तो आप लोगों को आगे बढ़ाएगी। Observation is the mother of innovation. आप मेरे ये लाइन, ये मेरी खुद की बनाई हुई है, observation is the mother of innovation. अगर आप लाइफ में तरक्की पाना चाहते हो, अगर आप लाइफ में बहुत आगे जाना चाहते हो, अम, बहुत ज़्यादा अपने आप को सक्सेसफुल देखना चाहते हो, तो आपको कहीं ना कहीं कुछ इनोवेटिव, कोई नई चीज़ करनी पड़ेगी। आपको आपके दिमाग को चलाना पड़ेगा, आपको आपके दिमाग को जिसको बोलना चाहिए एकदम ऐसा दौड़ाना पड़ेगा। लेकिन वो दिमाग दौड़ेगा कब? जब हम चीज़ों को ऑब्जर्व करेंगे। आपने एलॉन मस्क का नाम सुना होगा। एलॉन मस्क का नाम अगर आपने नहीं सुना तो अभी आप यूट्यूब पर जाओ और एलॉन मस्क के बारे में सुनो। वो बहुत ही ज़्यादा जिसको बोलना चाहिए एक ऐसे इंसान है जिसने सच में रिवॉल्यूशन ला दिया है। टेस्ला के मालिक हैं वो, उन्होंने इलेक्ट्रिक कार बनाई। अब उन्होंने इलेक्ट्रिक कार क्यों बनाई? क्योंकि उनका ये मानना था कि जो आपके नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो बहुत जल्दी खत्म हो जाएंगे। इनफैक्ट एक रिपोर्ट सच में कहती है कि 2060 तक ऑलमोस्ट सारा जो अर्थ क्रस्ट से पेट्रोलियम या कोल वगैरह निकलता है वो लगभग लगभग खत्म होने वाला रहेगा। तो एलॉन मस्क ने आज 2020 में ही 40 साल पहले का सोच लिया, 40 साल, सॉरी बाद का सोच लिया कि 40 साल बाद क्या होने वाला है। उन्होंने बोला यार 40 साल बाद अगर फ्यूल खत्म हो जाएगा तो हम लोग ट्रैवल कैसे करेंगे इलेक्ट्रिक कार से। तो उनके माइंड में ये इनोवेटिव आइडिया कैसे आया? ऑब्जर्वेशन से। आपने मार्क ज़करबर्ग का नाम सुना है, उन्होंने फेसबुक के कोड्स उस समय क्यों लिखे? क्योंकि वो आज से 10-15 साल पहले उन्होंने इस चीज़ को समझ लिया था कि जो कॉलेज लाइफ होती है, जो कॉलेज लाइफ में हमें हीरो बनना है, लेकिन एक लड़का एक लड़की के सामने जाकर हकला जाता है, उससे बात नहीं कर पाता, तो वो एक फेसबुक, एक चैट के जरिए, यानी एक वर्चुअल तरीके से, दोनों लड़का लड़की आमने सामने नहीं है लेकिन एक सिस्टम के थ्रू वो चैट करेंगे, तब लड़का बहुत कंफर्टेबल फील करता है बात करने में। ये बात आप लोगों ने भी देखी होगी कि अगर आप किसी पर्सन से आमने सामने रियल में बात कर रहे हो तो आप अलग होते हो, और जब आप चैट करते हो तो आप अलग होते हो। इनफैक्ट मैं भी ये चीज़ फील करता हूँ। मैं मेरे साथ वाले टीचर्स को फेस टू फेस कभी डांट नहीं पाता, लेकिन मैं व्हाट्सएप पर डांट देता हूँ उनको। क्यों? क्योंकि मैं सामने ऐसा बोल ही नहीं सकता, लेकिन मैं व्हाट्सएप पर मैं, मैं होता हूँ, मैं उनको डांट देता हूँ। तो क्या होता है, फेसबुक का जो ओरिएंटेशन था वो मार्क ज़करबर्ग ने पहले भाप लिया कि आगे आने वाला समय सोशल मीडिया का। तो ये लोग सब कैसे पर्सन है? ये इनोवेटिव पर्सन है। इनका इनोवेटिव आइडियाज इनके मन में आते हैं। जब तक इनोवेशन नहीं होगा तब तक आप लाइफ में सक्सेसफुल नहीं हो सकते। तो ठीक है सर, आपकी बात हम समझ गए। Let's sum up all the things again कि मैंने एक बात सोची कि मुझे लाइफ में सक्सेसफुल होना है, मुझे नासा में जाना है, मुझे इसरो में जाना है, मुझे साइंटिस्ट बनना है, मुझे लाइफ में कुछ अच्छा करना है, मुझे एंटरप्रेन्योर बनना है, मुझे बिजनेस करना है, मुझे बिजनेस का आइडिया आ रहा है। तो ये सारी चीज़ें आपको आएगी कैसे? जब आप एक अच्छे ऑब्जर्वर बनोगे, जब आप चीज़ों को ऑब्जर्व करोगे तभी आप आगे बढ़ पाओगे। लेकिन आज के टाइम में क्या हो गया है, इंसान ऑब्जर्व सिर्फ एक चीज को कर रहा है, दैट इज उसका स्मार्टफोन। जैसा मैंने आपसे कहा था कि अगर मैं बच्चा था, जब मैं बच्चा था तो मैं किसी डॉक्टर के क्लिनिक पर, एयरपोर्ट पर, बस स्टॉप पर, प्ले ग्राउंड पर, मैरिज रिसेप्शन पर, बर्थडे पार्टी पर, एक्स वाई जेड जगह पर अगर मैं बैठा हूं और मेरे हाथ में स्मार्टफोन नहीं है तो मैं बोर नहीं होऊंगा। मैं देखूंगा टुकुर टुकुर चीजों को, मैं चीज़ों को ऑब्जर्व करूंगा कि अच्छा यहाँ पर ये है, अच्छा वहाँ पर वो है, अच्छा यहाँ पर ये है, अच्छा यहाँ पर ये रखा हुआ है। मैं आपको बताता हूँ, मेरे एक फ्रेंड बोल लो या मेरे एक डॉक्टर हैं, उनका एक होम्योपैथी का क्लिनिक है। तो जब मैं उनके पास जाता था काउंसलिंग वगैरह के लिए, तो मैं पता है उनसे बात करते करते उनके पूरे, मैंने उनका जो पूरा कैबिन है उसको मैंने ऑब्जर्व करा कि कहाँ पर गणेश रखे हैं, कहाँ पर गौतम बुद्ध रखे हैं, कहाँ पर दवाई रखी है। तो ये सब क्या है, ये हमारा ऑब्जर्वेशन पावर है और वो सारी चीज़ें मुझे आज भी याद है। अब अगर मैं किसी शॉप पर जाऊंगा अपने रूम को डेकोरेट करने के लिए तो मुझे याद रहेगा कि उनके, अ, क्लिनिक पर एक बहुत प्यारा गौतम बुद्ध का स्टैचू रखा जो मुझे मेरे घर पे लगाना है। आप बात समझे? तो ये होती है ऑब्जर्वेशन पावर। देन ऑब्जर्व करेंगे तो चीज़ों की कमी के बारे में पता चलेगा। जैसे आप अगर अपनी मोबाइल स्क्रीन से, आप अपने स्मार्टफोन से ध्यान हटाओगे तो आपको मालूम पड़ेगा आसपास क्या परेशानियां चल रही है। जब कभी भी कोई नया इनोवेशन होता है या नई कोई डिस्कवरी होती है तो वो नई डिस्कवरी या नया इनोवेशन कब आता है? जब हम आसपास होने वाली प्रॉब्लम्स को समझें। आसपास होने वाली प्रॉब्लम्स को जब हम समझेंगे और जब हम उसे ब्रेक करेंगे तब हमें पता चलेगा कि एक्चुअली करना क्या है। जैसे मैं आपको अब एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल बताता हूं, मैं आपको बहुत बढ़िया एक एग्जाम्पल बताता हूं कि, अ, जो नि-, अपने टेस्ला मोटर्स जो है, इलॉन मस्क जिसके, अ, सीईओ हैं, जिसके चेयरमैन हैं, उन्होंने टेस्ला मोटर्स स्टार्ट करा और उन्होंने इलेक्ट्रिक कार बनाई। तो उनको शौक आया इलेक्ट्रिक कार बनाने का? नहीं, उन्होंने क्या करा, उन्होंने पहले प्रॉब्लम समझी, उन्होंने अपने आसपास ऑब्जर्व करा कि यार ग्लोबल वार्मिंग तेजी से बढ़ रहा है, अर्थ तेजी से तबाह होने की ओर है और नेचुरल रिसोर्सेज खत्म हो रहे हैं, तो क्यों ना, अच्छा ये प्रॉब्लम एक समझ में आ गई। अब दूसरी प्रॉब्लम उन्होंने सोची, यार अगर ह्यूमन बींग्स कार चलाना बंद कर दे, बस चलानी बंद कर दे, तो ट्रैवल कैसे करेगा, क्योंकि अब तो टाइम इज मनी, तो ट्रैवल तो करना पड़ेगा। तो उन्होंने दोनों प्रॉब्लम्स को जोड़ा और इनको तोड़ते तोड़ते आए वो इलेक्ट्रिक कार्स पर कि अगर कार इलेक्ट्रिसिटी से चलने लग जाए तो फ्यूल भी बच जाएगा, ग्लोबल वार्मिंग भी नहीं होगी और इंसान की जो स्पीड है वो भी नहीं रुकेगी। तो ये एक इनोवेशन आया। इनोवेशन किससे आया? ऑब्जर्वेशन से। तो मेरा मेरे सारे बच्चों से यही कहना है कि हमें अपने ऑब्जर्वेशन को बढ़ाना होगा, तभी हम हमारी पढ़ाई में, हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, हमारी लाइफ में कुछ अच्छा अचीव कर सकते हैं। अब अपने आप को ऑब्जर्वेशन पावर बढ़ाने के लिए हमें अपने हाथ से ये स्मार्टफोन्स को छोड़ना होगा। हमें स्मार्टफोन्स की आदत को कम से कम करने की कोशिश करनी होगी, तभी हमारा दिमाग इस स्मार्टफोन की दुनिया से बाहर आकर सोच सकेगा। तो अगर आपको स्मार्टफोन को छोड़ना है तो यार देखो, मैं ये नहीं कह रहा कि स्मार्टफोन आपके लिए प्रोडक्टिव नहीं है। आज का दौर स्मार्टफोन्स का दौर है, आपको प्रोडक्टिव स्मार्टफोन बनाएगा, लेकिन कैसे? अगर आप यूट्यूब के ऊपर अपने स्मार्टफोन में स्टडी कर रहे हो, ठीक है, अगर आप यूट्यूब पर मोटिवेशन, इंस्पिरेशनल टॉक्स सुन रहे हो, ठीक है, अगर आप यूट्यूब पर कुछ इनोवेटिव चीज देख रहे हो, ठीक है, अगर आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के एप्लीकेशन पर स्टडी कर रहे हो, ठीक है, अगर आप गूगल चलाकर पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, लेकिन अगर आप Snapchat, TikTok, Facebook, WhatsApp, Instagram पर टाइम पास कर रहे हो, ये गलत है। तो सबसे पहले आप और हम मिलकर क्या करेंगे, जो मैंने आपको कुछ videos पहले भी कहा था, मैं कोई स्पेसिफिक एप्लीकेशन का नाम नहीं लूंगा क्योंकि कोई ज़रूरत भी नहीं है। आप लोगों को एक एप्ली-, ऐसी एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से सर्च करनी है जो आपके मोबाइल पर स्क्रीन टाइम का हिसाब रखे। जैसे मेरे पास में योर आवर करके एक ऐप है, जो मैं किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करता हूं तो वो ती-, अ, स्क्रीन पर एक टाइमर शुरू कर देता है कि आपने इस एप्लीकेशन पर इतना टाइम स्पेंड किया। आज वो एप्लीकेशन डाउनलोड करें मुझे पंद्रह दिन हो गए हैं और मैंने पंद्रह दिन में ये चीज़ देख ली है कि मेरा ऑन एंड एवरेज स्मार्टफोन को मैं चौबीस घंटे के अंदर लगभग साढ़े तीन से साढ़े चार घंटे यूज़ कर रहा हूं, जिसमें Instagram और फेसबुक मिलाकर एक घंटा, व्हाट्सएप एक घंटा, यूट्यूब एंड यूट्यूब स्टूडियो मिलाकर डेढ़ घंटा। तो आप देखिए, यूट्यूब और यूट्यूब स्टूडियो तो मेरा काम है, मैं यूट्यूब पर फोकस कर सकता हूं, लेकिन उसके बावजूद भी काफ़ी ज़्यादा हाई टाइम है। तो मैंने काफ़ी दिनों तक एनालिसिस करने के बाद मैं इस कंक्लूजन पे पहुंचा कि मैं जो सोशल नेटवर्किंग साइट्स है, जो नॉन प्रोडक्टिव है, जो मेरे काम की नहीं है, वो मेरे टाइम को वेस्ट कर रही है। तो मैंने सोचा कि अगर मैं साढ़े चार घंटे में से मेरे लाइफ का एक घंटा भी बचा लूँ तो शायद मैं यूट्यूब पे आप लोगों के लिए ज़्यादा videos बना सकता हूँ, शायद मैं आप लोगों के लिए ज़्यादा बेटर नोट्स बना सकता हूँ, शायद मैं आप लोगों के लिए कोई नया तरीका खोज सकूँ जिससे आपकी प्रिपरेशन और अच्छी हो जाए। तो मैंने उसके लिए एक तरीका निकाला है। मैंने ये तरीका निकाला है कि मेरे पास में जो मेरा फ़ोन है, मैं इस फ़ोन को सिर्फ कुछ आवर्स के लिए यूज़ करूंगा, यानी मैं एक घंटा इसको दिन में बारह से एक चालू करूंगा, उसमें मैं WhatsApp, email, Insta, Facebook, WhatsApp so and so use करूंगा, देन मैं इसको स्विच ऑफ करके रख दूंगा। देन मैं शाम को पाँच से छः इसको एक घंटा यूज़ करूंगा और रात को दस से ग्यारह एक घंटा यूज़ करूंगा। यानी दिन भर में मैं इसको तीन घंटे यूज़ करूंगा, उसके अलावा मैं इसको यूज़ नहीं करूंगा। तो सर फिर अब आप लोगों से कॉन्टैक्ट आपका छूट जाएगा। तो मेरे पास में ये है मेरा दूसरा फ़ोन। ये दूसरे फ़ोन के अंदर मैंने मेरी सिम डाल रखी है, जिसमें मेरी पर्सनल सिम है, जिस पर अगर मुझे कोई फैमिली पर्सन या कोई मेरा क्लोज फ्रेंड या मेरे आसपास वाले कॉल करेंगे तो मैं इस पर उनसे सिर्फ फ़ोन पे बात करूंगा। तो अगर ये फ़ोन मेरे हाथ में रहेगा तो ना तो इस पर Instagram चलेगा, ना इस पर फेसबुक चलेगा, ना इसमें इंटरनेट चलेगा, तो मैं इसको देखूंगा ही नहीं। तो ये मेरे पास में मेरा, जिसको बोलना चाहिए मास्टर प्लान है इस सोशल मीडिया से दूरी बनाने का। लेकिन दूरी बनाना हंड्रेड परसेंट दूरी बनाना नहीं, क्योंकि अगर अपन पूरी दूरी बना लेंगे तो अपन फिर लोगों से कट जाएंगे। कटना नहीं है, दिन में तीन घंटे ढाई घंटे स्पेयर टाइम निकालो और मोबाइल चलाओ। तो आप देखो कि मैं सिर्फ फालतू एप्लीकेशन पर साढ़े चार घंटे, साढ़े तीन से साढ़े चार घंटे वेस्ट कर रहा हूं फालतू एप्लीकेशंस पर। और जब काम की एप्लीकेशन चलाता हूं तो ऐसे तो मैं मोबाइल दिन भर में शायद छः घंटे यूज़ करता हूं, तो छः घंटे की जगह अब मैं सिर्फ तीन घंटे यूज़ करूंगा। उसमें भी मेरे काम की ईमेल्स पहले देखूंगा, मैं मेरा यूट्यूब स्टूडियो चलाऊंगा, मैं मेरे व्यूज़ चेक करूंगा, कमेंट्स चेक करूंगा। तो मेरे काम की चीज़ जब मैं करूंगा तो व्हाट्सएप इंस्टा चलाने का ऑटोमेटिकली जो टाइम है वो कम हो जाएगा। लेकिन आप सब लोगों से कनेक्शन बनाए रखने के लिए मैं चलाऊंगा इसको, लेकिन कम आवर्स के लिए। तो अब आप लोगों को ये देखना है कि आप लोग अब जैसे फालतू पैसे वेस्ट करने की जरूरत नहीं है ऐसा मोबाइल लाने की, लेकिन अगर आप ला सकते हो तो छः सात सौ रुपये का ऐसा मोबाइल आता है। ये मेरा मोबाइल आठ सौ रुपये का है। मोबाइल ले आओ, सिम डाल लो और बढ़िया चलाओ। लेकिन जब यूज करना हो, जब क्लास अटेंड करनी हो, जब पढ़ना हो तो स्मार्टफोन का चालू करो, आप उसको में नेट चालू करो और आप पढ़ने बैठ जाओ। पढ़ने पढ़ने बैठते समय जब आप पढ़ने बैठोगे तो सारी एप्लीकेशंस के नोटिफिकेशन मोबाइल्स में ऑफ होने चाहिए। यूट्यूब पर पढ़ रहे हो तो Insta, Facebook, WhatsApp, Snapchat, Telegram, X Y Z सब के नोटिफिकेशन ऑफ होने चाहिए। और जब आप कोई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर पढ़ रहे हो तो भी सभी के नोटिफिकेशंस ऑफ होने चाहिए। तो आप लोग ऐसे स्ट्रेटेजी बना सकते हो कि मैं स्मार्टफोन यूज तो करूंगा, जब पढ़ाई करूंगा तो सारे नोटिफिकेशंस बंद करूंगा और उसके बाद मेरे मोबाइल का डेटा ऑफ करके रख दूंगा। अगर आप डेटा ऑफ करके रख दोगे तो भी आपको जब कम नोटिफिकेशंस आएंगे तो आपका टाइम कम हो जाएगा। लेकिन मैं ये करके देख चुका हूं, इससे कुछ आधे घंटे का फर्क पड़ता है, लेकिन वो जब तक सामने चीज दिखती तो वह हाथ वहां चला ही जाता है, मतलब उसको टच करने में चला ही जाता है। तो ये चीज हमारे लिए हार्मफुल है। तो गाइज अगर आप स्मार्टफोन से नजर हटा लोगे, मेरा ये कहना है कि अगर आप स्मार्टफोन से नजर हटा लोगे तो आप आसपास की चीजों को फिर ऑब्जर्व करना स्टार्ट करोगे कि आपके आसपास क्या सही हो रहा है, क्या गलत हो रहा है। गलत हो रहा है तो क्या मैं उस गलत चीज को ठीक कर सकता हूं, क्या मैं उस गलत चीज के लिए कुछ ऐसी चीज इन्वेंट कर सकता हूं जो लोगों के काम की हो, और अगर वो लोगों के काम की है तो कहीं ना कहीं वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो जाएगी। आप एक एंटरप्रेन्योर बनने की तरफ, एक इनोवेटर बनने की तरफ अपना फर्स्ट स्टेप ले सकोगे। देन आप लोगों को किसी आईआईटी जाने की या प्रॉपर एमबीबीएस कॉलेज से एमबीबीएस करने की या साइंटिस्ट बनने की ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे भी कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग चीज़ें बना सकते हो जो काफ़ी ज़्यादा इनोवेटिव हो सकती है और आपको एक बड़ा बिजनेसमैन बना सकती है। तो आई होप ये ऑनेस्ट टॉक आपको समझ में आई होगी, आपको मज़ा आया होगा। आप कुछ प्लान इसके लिए हो सकता है कर सकते हो, तो मुझे बताओ आपका क्या प्लान है। और इस चीज़ को, इस सोशल मीडिया की दुनिया से थोड़ा सा दूरी बना लोगे अगर अभी दो साल, तो आपके लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा बेटर होगा। तो ये थी हमारी आज की बात। So that's all for today. Hope you enjoyed the video. बात करेंगे ऐसी ढेर सारी अगली कुछ ऑनेस्ट टॉक्स में। तब तक के लिए bye bye, have a great.